Radhe Radhe, my math channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे Cauchy's integral theorem और इसका भी जो रिवाइज्ड वर्जन है जिसे कहते हैं Cauchy-Goursat Theorem को सीखेंगे और इस पर बेस्ड हम क्वेश्चंस करेंगे। तो इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। इस चैनल पर हम मैथमेटिक्स के टॉपिक्स पर वीडियो डालती हैं और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। और वीडियो के एंड में मैं आपको अनसॉल्व क्वेश्चंस भी दूंगी जिससे कि आप उनको ट्राई करेंगे तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम कुछ टर्म्स को सीखेंगे इसमें जो कि बार बार आगे यूज़ होंगी। तो पहले जो टर्म है वो है सिंपली कनेक्टेड डोमेन। तो किस डोमेन को हम कहते हैं सिंपली कनेक्टेड है? तो उस डोमेन को कहते हैं जिसमें क्या हो, every closed curve can be shrunk to a point in D. तो D is called simply connected अगर उसमें ये प्रॉपर्टी है। इसका मतलब क्या है, मैं आपको एग्जांपल समझाती हूँ। मान लीजिए डोमेन आपके पास कुछ इस तरह का डोमेन है, ठीक है। अब हम इसमें क्या करें, अगर कोई भी कर्व अगर कंसीडर करें, जैसे मान लीजिए मैंने इसमें एक सर्कल बना लिया, ठीक है। अब मैं क्या करूँ, उसको श्रंक करूँ, मतलब एक पॉइंट की तरफ ले जाऊँ। तो अगर हम इसको पॉइंट की तरफ ले जाएंगे तो जो पॉइंट मिलेगा वो भी इसी में लाई करेगा, है ना। तो ये कैसा डोमेन हो गया, सिंपली कनेक्टेड डोमेन, कि जिसमें कोई भी कर्व अगर लें और उसको पॉइंट की तरफ श्रंक करें तो वो उसी में बिलोंग करना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो उस डोमेन को बोलते हैं हम सिंपली कनेक्टेड डोमेन। जैसे आप कोई भी सर्कल ले लें, कोई भी स्क्वायर ले लें, कोई रेक्टेंगल ले लें, इस तरह के जितने भी डोमेन हैं वो कैसे हैं, सिंपली कनेक्टेड डोमेन है। क्योंकि आप क्या करेंगे, अगर कोई ऐसे आपके पास इस रेक्टेंगल भी है, कोई भी कर्व इसमें बनाएंगे तो क्या होगा, वो उस रिड्यूस होकर उसी में बिलोंग करेगा, है ना। लेकिन अगर आपके पास ऐसी प्रॉपर्टी नहीं है, मतलब if a domain is not simply connected, तो उसे हम बोलते हैं मल्टीपली कनेक्टेड डोमेन। अब कैसा, कौन सा डोमेन ऐसा होगा जो सिंपली कनेक्टेड नहीं होगा, है ना। तो सिंपली कनेक्टेड नहीं होगा और मल्टीपली कनेक्टेड, उसका क्या मतलब है? मतलब ये हुआ कि हम कोई कर्व लेंगे तो वो जो रिड्यूस होगा पॉइंट को, वो पॉइंट उसमें नहीं लाई करेगा। कैसे? जैसे एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मैंने एक सर्कल लिया mod z equal to one, दूसरा सर्कल लिया mod z equal to two. अब मैंने इसको ड्रॉ किया, ठीक है। Mod z equal to one का मतलब क्या होता है, यूनिट सर्कल जिसका सेंटर जीरो होता है, रेडियस वन होती है, है ना, ये वाला। Mod z equal to two का मतलब क्या होता है कि वो सर्कल जिसका सेंटर तो ज़ीरो हो, रेडियस उसकी टू हो, तो कुछ ऐसे करके बन जाएगा, ठीक, ये वाला। अब मैंने कहा डी मेरा वो डोमेन ले लो, वो सारे जेड ले लो सच that कि जिनका जिनका मॉडुलस जो है वन से टू के बीच में लाई करे। तो क्या होगा, ये वाला पार्ट आ गया, ये वाला पार्ट, ठीक।
तो मैंने डिफाइन क्या किया, डोमेन ये वाला पार्ट ले लिया, है ना। अब हमें इसको चेक करना है कि ये जो पार्ट है हमारा डोमेन, ये सिंपली कनेक्टेड है या नहीं है। तो कैसे पता चलेगा? ऐसे पता चलेगा कि हम कोई कर्व ले लें और उसको रिड्यूस करें तो इसी में बिलोंग करेगा तो सिंपली कनेक्टेड है, नहीं तो नहीं है। तो अब देखो मैंने यहाँ कोई कर्व लिया, यहाँ पे ऐसे ड्रॉ करूँ, इसको रिड्यूस करूँ तो, तो चलो यहीं पे कोई पॉइंट मिल जाएगा। लेकिन मान लीजिए मैंने कर्व कुछ ऐसा लिया, इस, इस पॉइंट के चारों तरफ इधर लिया, है ना, यहाँ कोई कर्व लिया, अब मैं रिड्यूस करूँगी तो वो कहीं इधर लाई करेगा इस वाले रीजन में, लेकिन ये तो मेरे डोमेन का पार्ट ही नहीं है क्योंकि डिफाइन ही हमने ऐसा किया है ना। तो जब कर्व को रिड्यूस करने पर जो जो पॉइंट मिले वो उसमें बिलोंग न करे, वो बाहर निकल जाए, तो वो कहलाता है Multiplyconnecteddomain. सिंपल भाषा में मैं ये कह सकते हैं हम कि सिंपली कनेक्टेड डोमेन का मतलब ये हो गया कि वो डोमेन जिसमें कोई होल नहीं है, यानी कि डोमेन विद नो होल्स, जिसमें कोई होल नहीं है वो क्या होगा, सिंपली कनेक्टेड डोमेन। लेकिन Multiplyconnecteddomain क्या होगा, जिसमें कम से कम एक होल ज़रूर होगा, है ना। कोई भी मान लीजिए डोमेन है तो उसमें एक होल ज़रूर होगा। आपने क्या किया, ये ये वाला होल है, मतलब सिर्फ ये वाला पार्ट आपका अगर डोमेन है तो वो क्या होगा, Multiplyconnecteddomain, ठीक है। तो हमें याद रखना है वो डोमेन जिसमें कोई होल नहीं होता वो होता है सिंपली कनेक्टेड, और जिसमें कम से कम एक भी अगर होल हो गया तो वो कहलाता है Multiplyconnecteddomain, ठीक है। अब आगे चलते हैं, देखिए नेक्स्ट डेफिनेशन है Simple curve किसे कहते हैं। Simple curve का कर्व होता है a curve which does not cross itself is called as simple curve. Simple curve मतलब जो कर्व अपने को क्रॉस ना करे। जैसे मान लीजिए ये एक कर्व है, ये लाइन एक कर्व है, है ना। सर्क अब देखो सर्कल भी एक कर्व है, या फिर इससे पहले मैं कोई और ले लूँ एग्जांपल, जैसे मान लीजिए ये मैंने ले लिया, ये भी एक कर्व है, ठीक है। और, और क्या हम पॉइंट ले सकते हैं, मान लीजिए कुछ भी हमने टेढ़ा मेढ़ा ले लिया इस तरह से, ये भी कर्व है। तो ये क्या कह रहे हैं, Simple curve तो वो होगा जो अपने को क्रॉस नहीं करेगा, है ना। अब मैं सर्कल की भी अगर बात करूँ, ये भी एक कर्व है, तो हमें कौन सा लेना है, Simple curve वो है जो क्रॉस ना करे। तो देखो ये Simple curve है, ये क्रॉस नहीं कर रहा, तो ये Simple curve हो गया। ये भी लाइन है, ये कभी कर, ये अपने को क्रॉस नहीं कर रहा, ये Simple curve हो गया। लेकिन ये कर्व तो है ये वाला जो मैंने बना दिया, लेकिन ये क्रॉस कर रहा है अपने आप को, है ना। तो जो अपने आप को क्रॉस करेगा वो Simple curve नहीं हो सकता। तो ये Simple curve नहीं है, कर्व तो है बट Simple curve नहीं है बिकॉज ये क्रॉस कर रहा है। सर्कल एक Simple curve है, क्यों, एक पॉइंट से शुरू किया वापस मीट कर रहा है, लेकिन लेकिन क्रॉस नहीं किया इसने, है ना, मीट करने के बाद आगे नहीं बढ़ा, तो ये एक Simple curve है। और जैसे ये है तो ये भी क्रॉस कर रहा है, तो ये भी Simple curve नहीं है। तो Simple curve वो कर्व होते हैं जो अपने आप को क्रॉस करते हैं, ठीक है, कट करते हैं। हालांकि ये मैथमेटिकल डेफिनेशन नहीं है, बट मैं आपको सिंपल भाषा में बता रही हूँ जिससे आपको समझ में आ सके, क्योंकि हमें आगे इसकी डेफिनेशन नहीं यूज़ करके सिर्फ ये वर्ड यूज़ करेंगे हम, क्योंकि इस तरह के कर्व यूज़ करेंगे, Simple curve, तो आपको पता होना चाहिए Simple curve क्या है, ठीक है।
आगे चलते हैं, Multiple curve क्या होगा, जो अपने आप को क्रॉस करेगा, है ना, यानी कि जो सिंपल नहीं होगा। Simple curve कौन सा, Multiple curve कौन सा है, जो अपने को क्रॉस नहीं करेगा, क्रॉस करेगा, सॉरी, जो कर्व अपने को क्रॉस करेगा वो क्या होगा, मल्टीपल। जैसे कि ये वाला कर्व, ये, ये हमने ले लिया, ये कैसा हो गया, मल्टीपल हो गया, ठीक है। ये वाला एग्जाम्पल लिया इस तरह से, ये वाला, ये जो ये है ये भी Multiple curve है क्योंकि ये क्रॉस कर रहा है। तो जो क्रॉस नहीं करेगा वो सिंपल है। तो सिंप्लिसिटी किस सेंस में हम बात करें, क्रॉसिंग के सेंस में, और जो क्रॉस करेगा वो मल्टीपल है। अब इसके बाद है Simple closed curve की डेफिनेशन आती है। तो Simple closed curve का मतलब क्या है, a simple curve in which initial and final points are same. Simple तो हो ही हो, और दूसरा क्या हो, इनिशियल और फाइनल पॉइंट सेम होने चाहिए, है ना। जैसे सर्कल क्या है, इनिशियल पॉइंट यह है, घूम के आ गए, फाइनल पॉइंट भी यही है, और इसने कहीं पूरे पूरे रास्ते में इसने अपने आप को क्रॉस भी नहीं किया, तो this is an example of simple closed curve, ठीक है। स्क्वायर ले लीजिए, ये कैसा है, क्लोज्ड भी है सिंपल भी है, यहाँ से चले ऐसे आ गए, कहीं क्रॉस नहीं किया, और फर्स्ट और लास्ट पॉइंट जो है वो मीट कर रहा है, मतलब जहाँ से चले तो लौट के वहीं आ गए, ठीक है। तो ये कैसे एग्जाम्पल्स हैं हमारे, Simple closed curve के एग्जाम्पल्स हैं, ओके। तो इस तरह से ये कर्व्स और ये डोमेन डिफाइंड है। तो हम आगे चलते हैं। देखिए अब नेक्स्ट हम बात करते हैं Cauchy's integral theorem क्या है, जो हमारा मेन टॉपिक है। तो Cauchy's integral theorem क्या है, if f z is an analytic function. अब आपको पता होना चाहिए एनालिटिक फंक्शन क्या होता है, नहीं पता है तो अब मैं playlist में लिंक डाल दूंगी, आप चैनल पे जाके देख लीजिएगा, इस पर वीडियो अलग से बनाया हुआ है। तो एफ जेड अगर एनालिटिक फंक्शन है and f dash z continuous है, इसका डेरिवेटिव कंटिन्यूस है within and on a simple closed curve C, तो इस इंटीग्रल की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है, पहले मैं आपको इंपॉर्टेंस भी बता दूँ कि ये हम जो थ्योरम्स पढ़ रहे हैं इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। हमने लास्ट वीडियो में हमने सीखा था लाइन इंटीग्रल, है ना, लास्ट अगर आप नहीं देखा है तो आप देख लीजिएगा। तो लाइन इंटीग्रल हमने सीखा था जिसमें हमने अलग अलग पाथ के लिए सीखा था कि हम कैसे इंटीग्रेट करते हैं। तो अब यहाँ बात आती है, जब लाइन इंटीग्रल सीख लिया तो ये भी तो एक तरह का लाइन इंटीग्रल ही है, तो ये लाइन इंटीग्रल लिखा है। तो अब ये इसकी ज़रूरत क्या है, इसकी ज़रूरत ये है कि ये क्या कहता है, अगर फंक्शन के पास कुछ खासियत है, कुछ प्रॉपर्टी है, और प्रॉपर्टी क्या है इस तरह की, जैसे एनालिटिक हो, उसका डेरिवेटिव कंटिन्यूस हो, तो और सी कर्व की भी कुछ खासियत होनी चाहिए कि कर्व कैसा हो, Simple closed curve हो। हमने जब लाइन इंटीग्रल के वीडियो में हमने देखा था, हमने इस तरह के पाथ लिए थे, कुछ स्ट्रेट लाइन पाथ थे, कुछ y equal to x square इस तरह के पाथ थे, है ना, कुछ हमने एक स्क्वायर वाले पाथ भी कंसीडर किए थे।
तो मतलब कुछ हमने कर्व जो लिए थे कुछ सीधे सीधे भी थे, आर्क टाइप के थे, कुछ क्लोज्ड भी थे। तो लाइन इंटीग्रल हमने इन जनरल तो निकालना सीख लिया, लेकिन ये कहता है कि अगर हमारे पास पाथ ऐसा है, सी कर्व ऐसा है जो Simple closed curve है, तो मतलब कर्व में ये खासियत है कि वो सिंपल क्लोज्ड हो और फंक्शन के पास ये प्रॉपर्टीज़ हो, तो लाइन इंटीग्रल आपको इवेलुएट नहीं करना, सीधे इसकी वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी। तो ये क्या कर रहा है, कुछ पर्टिकुलर टाइप के फंक्शंस के लिए with some particular type of curves value हमें सीधे सीधे बता दे रहा है इंटीग्रेशन की, तो हमें इंटीग्रेशन नहीं करना, ठीक है। तो डायरेक्ट हम कह सकते हैं कि इसकी वैल्यू ज़ीरो होगी। तो हमारा ये काम आसान करने के लिए थ्योरम्स हैं, ठीक है। अब हम समझते हैं थ्योरम्स क्या हैं। दो स्टेटमेंट मैंने लिखे हैं, आप देखेंगे दोनों में थोड़ा सा अंतर है। यहाँ लिखा है फंक्शन एनालिटिक होना चाहिए, if f z is an analytic function, इसमें भी लिखा हुआ है। फिर इसमें लिखा है f dash z is continuous, इसमें नहीं लिखा। आगे इसमें लिखा है within and on a simple closed curve, तो इसमें भी लिखा है देखिए। फिर then this zero then this zero, दोनों में डिफरेंस क्या है, ये वाली जो कंडीशन है ये इसमें एक्स्ट्रा है, बाकी सब कुछ सेम है, है ना। तो हुआ क्या, कॉशी जो है मैथमेटिशियन, इन्होंने क्या किया, एक थ्योरम दी। उन्होंने कहा अगर फंक्शन के पास दो खासियत हो, क्या फंक्शन एनालिटिक होना चाहिए और उसका डेरिवेटिव कंटिन्यूस है, अगर उस फंक्शन में ये दो खासियत हैं तो आप कोई भी Simple closed curve अगर लेंगे तो उसके अलोंग इंटीग्रेशन इसका ज़ीरो आएगा, इन्होंने ये कहा। लेकिन कुछ समय के बाद गॉर्सेट जो मैथमेटिशियन थे उन्होंने इनके रिजल्ट को रिवाइज़ किया। उन्होंने कहा कि नहीं, इस कंटिन्यूटी की कंडीशन की ज़रूरत है ही नहीं है, क्या क्या ज़रूरत है, सिर्फ सिर्फ इस एनालिटिक की ज़रूरत है। तो इन्होंने कहा अगर फंक्शन एनालिटिक है, ठीक है, तो भी ये इंटीग्रल ज़ीरो होगा। और ये कहाँ होगा, ये देखिए ये चीज़ सेम है, within and on a simple closed curve C, मतलब Simple closed curve जैसे मान लीजिए मैंने कहा सर्कल है, तो इस सर्कल के ऊपर और इसके अंदर, है ना, विद इन मतलब अंदर, ऑन माने इसकी बाउंड्री पर। तो फंक्शन अगर एनालिटिक है तो with in and on C इस इंटीग्रल की वैल्यू क्या आ जाएगी, ज़ीरो। हर जगह नहीं कह रहे हैं, गारंटी कहाँ की ले रहे हैं, सिर्फ कर्व की और मतलब कर्व की बाउंड्री की और उसके अंदर की, बाहर क्या हो रहा है उसे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। सिर्फ कहाँ गारंटी है, इस कर्व का और उसके अंदर। तो अगर फंक्शन के पास ये खासियत है कि वो एनालिटिक है तो इस Simple closed curve और उसके अंदर क्या होगा, इसकी वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो, ठीक है। इन्होंने कहा कि इस कंटिन्यूटी की कंडीशन की ज़रूरत हमें नहीं है, सिर्फ एनालिटिक होने से काम चल जाएगा, ठीक है। अब मेन बात आती है कि डिफरेंट क्वेश्चंस में हम इसे कैसे अप्लाई करें, है ना। तो अभी मैं आपको डिस्कस करूँगी, लेकिन जब हम क्वेश्चंस करेंगे डिस्कस तो उसमें ना कुछ हम फंक्शंस देखेंगे डिफरेंट टाइप के। तो इससे पहले मैंने एग्जांपल आपको दे दिए हैं कि क्योंकि हम जब करेंगे क्वेश्चंस तो हमें ये देखना पड़ेगा कि फंक्शन एनालिटिक है कि नहीं है, ये देखना तो पड़ेगा ही पड़ेगा, तभी हम ये रिजल्ट अप्लाई कर सकते हैं। तो इसलिए पहले मैंने आपको क्या कुछ एग्जाम्पल्स दिए एनालिटिक फंक्शन की, तो जब आप इन्हें थोड़ा समझ लोगे ना तो क्वेश्चंस करने में आपके लिए बहुत आसान रहेगा।
तो कौन से फंक्शन होते हैं कि वो एनालिटिक हैं, क्योंकि अब एनालिटिक अगर फंक्शन होगा तो आपको चेक नहीं करना, कुछ फंक्शन ऐसे हैं जो सीधे आप देख के बता दोगे कि एनालिटिक हैं या नहीं है, और नहीं है तो किस पॉइंट पे नहीं है, ठीक है। हालांकि एनालिटिक का हमने जो वीडियो बनाया उसे सीख सकते हो, लेकिन जब ये थ्योरम अप्लाई करोगे तो कुछ पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चंस के बारे में आपको डायरेक्ट पता होना चाहिए कि वो एनालिटिक है या नहीं, और नहीं है तो किस पॉइंट पे नहीं है, ठीक है। तो एग्जाम्पल देखो, तो यहाँ पे मैंने बताया साइन ए जेड, ए कोई भी कांस्टेंट है ना, जैसे साइन टू जेड हो, थ्री जेड हो, तो हम कह रहे हैं sine a z, cos a z, e की पावर ए जेड, कई बार ई की पावर जेड आता है तो ए मतलब अब वन हो गया, ठीक है। तो मैंने इन जनरल लिख दिया ई की power a z, e to the power i a z, ये सब क्या होते हैं एनालिटिक। और एक और है जेड की power n, n greater than equal to one, मतलब जेड हो, जेड स्क्वायर हो, जेड की पावर थ्री हो, जेड की पावर फाइव हो, ये सब क्या होते हैं आपके एनालिटिक फंक्शन के एग्जाम्पल्स हैं। तो आपको पता होना चाहिए, अगर आपको कहीं क्वेश्चन में दिखे ना इस टाइप के फंक्शन तो आप सीधे समझ जाओ कि ये एनालिटिक हैं। लेकिन कहाँ पर है एनालिटिक? एवरीवेयर, मतलब हर जेड के लिए, ऐसा कोई पॉइंट नहीं है जिस पर ये एनालिटिक ना हो, हर जगह ये एनालिटिक है। फिर पॉलिनोमियल फंक्शंस लाइक इस तरह से, जो तो मैंने यहाँ पावर थ्री ले ली है, कोई भी पावर हो सकती है, तो मैंने बस ये बताना के लिए इसलिए लिया, हालांकि ये ले लिया था यहाँ पे z की पावर n, तो z की पावर n मतलब z की पावर टू थ्री फोर ये सब सारे, तो इनका कोई कॉम्बिनेशन है ना, इस तरह के पॉलिनोमियल के इनके कॉम्बिनेशन से बनेंगे, जहाँ ए बी सी कोई भी कांस्टेंट है, कॉम्प्लेक्स कांस्टेंट हो सकते हैं, मतलब आई के टर्म में भी हो सकते हैं ये ए बी सी। तो तो कोई भी पॉलिनोमियल फंक्शन अगर है मैं इस तरह का है ना, तो वो क्या होगा, एनालिटिक होगा हर जगह। अब ऐसा नहीं कि पावर थ्री वाला ही होगा, कोई भी हो सकता है, मैंने लिखा है लाइक मतलब कोई भी, एक एग्जाम्पल ले लिया है। अब बात आती है कि एफ जेड इक्वल टू ये एनालिटिक है कि नहीं, तो देखो सिर्फ अगर इसमें सिर्फ अगर इतना होता है जेड स्क्वायर प्लस वन तो वो तो एनालिटिक हो ही जाता, मैंने कहा पॉलिनोमियल फंक्शंस होते हैं, लेकिन इसमें अपॉन में लिखा है जेड माइनस टू का स्क्वायर, तो अब इसको हम कैसे देखें एनालिटिक है कि नहीं है, तो बहुत आसान तरीका है, क्योंकि इसमें प्रॉब्लम कौन सा पॉइंट करेगा, जेड इक्वल टू टू, जो डिनोमिनेटर में लिखा है ना जेड माइनस टू, तो जब इसको जीरो के बराबर रखोगे तो आपको क्या मिलेगा, जेड इक्वल टू टू, तो ये प्रॉब्लम करेगा। क्या प्रॉब्लम करेगा, ये डिनोमिनेटर को जीरो बना देगा, और जिस पर ये डिफाइंड ही नहीं होगा, तो डिफाइंड ही नहीं होगा तो एनालिटिक हम कैसे देखेंगे। तो प्रॉब्लम वाला पॉइंट कौन सा है, जेड इक्वल टू टू, जिसे सिंगुलैरिटी भी बोलते हैं ना। तो, तो क्या होगा, सिर्फ इसी में तो प्रॉब्लम है, बाकी पे तो प्रॉब्लम आएगी नहीं। तो हम क्या कहेंगे, f z is analytic everywhere except z equal to two. तो ये हर जगह एनालिटिक है, सिर्फ उस पॉइंट पे नहीं है जिसमें डिनोमिनेटर जीरो हो रहा है, ठीक है। तो जो प्रॉब्लम वाला पॉइंट है उस पर एनालिटिक नहीं है, प्रॉब्लम वाला पॉइंट मतलब जिस पे डिनोमिनेटर जीरो है, है ना, उस पर एनालिटिक नहीं है, अदरवाइज ये एनालिटिक है, ठीक है। तो इस तरह के फंक्शन पॉलिनोमियल वाले तो हर जगह थे, लेकिन इस तरह के फंक्शन वहाँ नहीं होंगे जहाँ पर डिनोमिनेटर जीरो होगा। अब नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, f z equal to two z plus five upon z square plus two z. तो इसमें भी वही चीज़ है, आपको देखना है कि डिनोमिनेटर किस पे जीरो हो रहा है, वो हटा देना है। तो z square plus two z को जब जीरो के इक्वेट करेंगे तो जेड कॉमन ले लें, तो क्या आएगा, z plus two equal to zero. तो z की दो वैल्यू मिलेंगे, एक ज़ीरो और एक माइनस टू। तो इसलिए यहाँ लिखा है कि इट इज़ एनालिटिक, मैंने डैश डैश कर दिया है, तो it is analytic everywhere except z equal to zero and minus two. तो इन दो पॉइंट को छोड़ के बाकी ये सब जगह एनालिटिक है। ओके, फिर आगे देखते हैं, ई की power z upon z square plus nine, ये कहाँ पे एनालिटिक नहीं होगा, जहाँ इसका डिनोमिनेटर ज़ीरो होगा। तो आप देख लीजिए जेड स्क्वायर प्लस नाइन को जब ज़ीरो के बराबर रखेंगे तो क्या मिलेगा, z square equal to minus nine, ठीक है। फिर जब जेड निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, प्लस माइनस अंडर रूट के अंदर माइनस नाइन। सिर्फ नाइन होता तो थ्री निकल के आता, लेकिन माइनस नाइन है तो क्या मिलेगा, थ्री आई। तो प्लस माइनस ऑलरेडी बाहर है तो क्या मिला, plus minus three i. Okay, तो ये एनालिटिक है हर जगह except z equal to plus minus three. इन दो पॉइंट को छोड़ के बाकी सब जगह एनालिटिक है। अब ये देखिए थोड़ा डिफरेंट एग्जांपल है टेन जेड का। तो टेन जेड क्या होता है हमारा, sine z upon cos z, क्योंकि आप सोच सकते हैं कि टेन जेड के तो डिनोमिनेटर है ही नहीं है, नहीं है तो कोई बात नहीं, इसको ऐसे तो लिख सकते हैं ना, sine z upon cos z. अब ये देखना है कॉस जेड कौन सी जगह पे जीरो होता है, तो कॉस जेड कहाँ जीरो होता है, जब z plus minus pi by two हो या plus minus three pi by two plus minus five by two and so on, ठीक है। तो ये एनालिटिक है सिर्फ इनको छोड़ के, एक्सेप्ट ये पॉइंट्स, ठीक। फिर नेक्स्ट देखते हैं एफ जेड इक्वल टू ये दिया है, तो इसमें भी हम ऐसे ही देख लेंगे। तो डिनोमिनेटर को जीरो के इक्वेट जब हम करेंगे तो प्रोडक्ट है, तो जब इस वाले फैक्टर को जीरो के इक्वेट करेंगे आप z minus three equal to zero, तो आपको क्या मिलेगा, जेड इक्वल टू थ्री। फिर ऐसे ही हम जेड स्क्वायर प्लस वन को जब जीरो के इक्वेट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, z square equal to minus. मैं आपको एक एक स्टेप लिख के इसलिए दिखा रही हूँ कि कुछ बच्चे क्या करते हैं, गलती कर देते हैं, वो लिख देते हैं z equal to plus minus one. ऐसा आपको नहीं करना, प्लस वन है वहाँ पे जाके ये माइनस वन हो गया, और जब आप इसको लेंगे अंडर रूट तो ये क्या होता है, plus minus under root minus one which is i, तो प्लस माइनस आई आएगा। एक बार आप ढंग से करके देख लेंगे ना तो आप अगली बार आप डायरेक्ट इसका बता पाएंगे कि जेड कितना आएगा, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा यहाँ पे कि किसी फंक्शन को हम कैसे बताएंगे कि किस पॉइंट पे एनालिटिक वो नहीं है, ठीक है। ये पॉइंट जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये हम आगे यूज़ करेंगे। तो अब देखिए, अब आगे देखते हैं। देखिए तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं। इस क्वेश्चन में आपको कहा जा रहा है evaluate this around mod z equal to one. तो mod z equal to one का मतलब क्या हो गया, यूनिट सर्कल है ना, यूनिट सर्कल की बात कर रहे हैं। तो कह रहा है सर्कल के अराउंड इसे इंटीग्रेट करो। तो पहले हम देख लें हमारा फंक्शन क्या है। फंक्शन पॉलिनोमियल टाइप का है और मैंने बताया आपको ये तो हर जगह एनालिटिक होता है। तो हम लिखेंगे f z is analytic everywhere, ये तो हर जगह एनालिटिक है, है ना। तो जब हर जगह एनालिटिक है तो ये जो कर्व सी दिया है हमें, ये और इसके अंदर भी एनालिटिक होगा। This means f z is analytic within and on C, है ना। तो जब सी और उसके अंदर एनालिटिक हो गया तो ये इसकी वैल्यू क्या आ गई, zero by Cauchy Goursat theorem. अब कई बुक्स में क्या होता है, लिखा होता है बाय Cauchy's integral theorem. तो अगर आप Cauchy's integral theorem का अब रीज़न देना चाहते हैं तो आप एक चीज़ याद रखिएगा, वो क्या, देखो जैसे इसके स्टेटमेंट में क्या था कि फंक्शन एनालिटिक हो, डेरिवेटिव कंटिन्यूस हो, दोनों चीज़ें आपको बतानी पड़ेंगी। तो उस केस में अगर आप Cauchy's integral theorem लिखेंगे तो आपको ये बताना पड़ेगा कि फंक्शन तो एनालिटिक है, आप बता दोगे, आप ये भी आपको लिखना पड़ेगा कि इसका डेरिवेटिव कंटिन्यूस है। मतलब इसका डेरिवेटिव जैसे मैं निकालूँ एफ डैश जेड क्या होगा, फाइव फोर फाइव से ट्वेंटी, ट्वेंटी जेड की power three minus two three Z की पावर टू, बस ये आएगा। तो पॉलिनोमियल फंक्शन हमेशा कंटिन्यूस होते हैं, तो आपको बताना पड़ेगा इसका डेरिवेटिव भी कंटिन्यूस है। फिर ये बाय Cauchy's integral theorem इसकी जो वैल्यू आएगी इंटीग्रेशन की वो क्या आएगी, ज़ीरो। मेरी बात समझ रहे हैं? जैसे कि हमने क्या किया, मैंने कहा कि फंक्शन एनालिटिक है हर जगह, तो इसके अंदर भी हो गया एनालिटिक, ज़ीरो हो गया बाय Cauchy-Goursat Theorem. लेकिन कॉशीज अगर इंटीग्रल थ्योरम लगाना चाहते हैं तो आपको फंक्शन की डेरिवेटिव की कंटिन्यूटी भी कहनी पड़ेगी कि इसका डेरिवेटिव कंटिन्यूस है। तो मैंने इसे क्यों किया, मैंने उसको क्यों नहीं यूज़ किया, क्योंकि जब अगर इतना लिखने से हमारा काम चल रहा है बिना डेरिवेटिव को यूज़ किए, जो Cauchy-Goursat ने रिजल्ट दिया कि फंक्शन के एनालिटिक हो कहाँ पे, विद इन एंड ऑन सी, अगर ऐसा है तो इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाती है, तो हम इसी को तो यूज़ करेंगे, हम एक्स्ट्रा काम क्यों करेंगे, है ना। तो इसीलिए हमने एक्स्ट्रा काम नहीं किया। इसीलिए मैंने क्या किया, मैं क्या प्रेफर करूँगी कि फंक्शन को सिर्फ हम एनालिटिक दिखा दें विद इन एंड ऑन सी, ठीक है। बट कहीं जगह पर अगर Cauchy's integral theorem भी लिखा होता है तो मैं क्लियर कर दूँ आपको, वो इसीलिए लिखा होता है because वो डेरिवेटिव की कंटिन्यूटी भी देखते हैं, ठीक। लेकिन बिना इसके भी आपका भी काम चल रहा है, तो आप डायरेक्ट करिए, मैं आगे क्वेश्चंस में ऐसे ही करूँगी, ठीक है। आगे चलते हैं, देखिए इवेलुएट करो इस फंक्शन को where c is a square with vertices. तो मैंने आपको बताया कि पहले क्या करना होगा हमें, फंक्शन देख लो कहाँ कहाँ एनालिटिक है। ये वाला फंक्शन जो था वो हर जगह एनालिटिक था, है ना। अब ये फंक्शन आप जानते हो हर जगह एनालिटिक तो नहीं होगा, जैसे मैंने आपको भी एग्जाम्पल्स बताए थे। तो कहाँ एनालिटिक नहीं होगा, जहाँ पे डिनोमिनेटर ज़ीरो होगा। तो डिनोमिनेटर कहाँ पे ज़ीरो होगा, जब ये टर्म ज़ीरो होगा, मतलब z equal to minus three पे, और यहाँ से क्या निकल के आएगा, z plus minus three i. तो function is analytic except at z equal to this this, है ना। ये हर जगह एनालिटिक है लेकिन इन पॉइंट्स पे नहीं है। तो अब हमें ये देखना है, हमारा एम क्या होता है थ्योरम के अकॉर्डिंग कि फंक्शन एनालिटिक सी और उसके अंदर हो, ठीक। तो फंक्शन का नेचर हमने पहले देख लिया, पहला स्टेप क्या किया हमने, एफ जेड को देखा, ठीक। पहले स्टेप में फंक्शन देख लिया किस पॉइंट में एनालिटिक नहीं है। दूसरा अब हम ये देखेंगे कि हमारा कर्व क्या दिया है, ठीक है। तो कर्व क्या दिया है, देखो ये कैसे ड्रॉ किया है, पॉइंट्स ये दे रखे हैं, तो इसके कर ये क्या ड्रॉ इंडिकेट करता है, वन कॉमा वन, ये होता है थ्री कॉमा वन, यहाँ पे थ्री लिखा और आई का कोफिशिएंट है वन तो वन लिखा। फिर यहाँ पे क्या पॉइंट मिला, थ्री कॉमा थ्री, कोफिशिएंट यहाँ थ्री है तो थ्री और ये वाला थ्री, ये हो गया वन कॉमा थ्री। ये पॉइंट्स देख लिए, इन पॉइंट को मैंने लोकेट कर दिया, ठीक है। तो सेकंड का स्टेप क्या किया कि हमने सी को ड्रॉ किया। पहले स्टेप में फंक्शन को देखा किस पॉइंट पे एनालिटिक नहीं है, दूसरे स्टेप में हमने सी ड्रॉ किया। अब तीसरे स्टेप में हम ये देखेंगे कि यार ये पॉइंट सी के अंदर तो नहीं आ रहे हैं। तो आप देखो माइनस थ्री है, माइनस थ्री तो नहीं आएगा, माइनस थ्री तो कहीं आ जाएगा। Plus minus three i, plus minus three i का मतलब क्या है, थ्री आई का मतलब क्या है, ज़ीरो कॉमा थ्री, ठीक है।
क्योंकि थ्री आई का मतलब क्या होता है, ज़ीरो प्लस थ्री आई ये होता है। तो ज़ीरो कॉमा थ्री, तो ज़ीरो कॉमा थ्री कहाँ जाएगा, वो यहाँ कहीं होगा, यहाँ पे वाई एक्सिस पे, अंदर नहीं होगा, है ना। ऐसे माइनस थ्री आई तो कहीं नीचे जाके होगा, नेगेटिव है। तो इसका मतलब हमें पता चला कि ये जो पॉइंट्स हैं वो इसके अंदर लाई नहीं कर रहे, ठीक है। तो हमने लिखा दीज पॉइंट्स, ये जो पॉइंट्स हैं लाई आउटसाइड सी, ये कहाँ लाई कर रहे हैं, सी के आउटसाइड। तो इसका मतलब ये हुआ कि फंक्शन जो है f z is analytic within and on C, तो एनालिटिक हो गया है सी और इसके अराउंड, तो इसीलिए इंटीग्रेशन की वैल्यू क्या आ गई, ज़ीरो, ठीक है। तो इसके हमने क्या स्टेप्स देखे, मतलब पहला हमने काम क्या किया, हमने फंक्शन को देखा, फंक्शन किस किस पे एनालिटिक है, हमने ये चीज़ देखी, फंक्शन का एनालिटिक होना हमने चेक किया है ना, शॉर्ट में लिख रही हूँ। सेकेंड स्टेप में हमने क्या किया, ड्रॉ किया कर्व को। तीसरे स्टेप में हमने क्या किया, पॉइंट्स को चेक किया कि वो अंदर तो नहीं लाई कर रहे हैं, है ना, पॉइंट्स को चेक किया। फिर फोर्थ स्टेप में हमने क्या कहा कि, कि अंदर तो नहीं लाई कर रहे हैं, आउटसाइड लाई कर रहे हैं। तो फिर हमने कहा कि फंक्शन जो है वो क्या है, एनालिटिक है, कहाँ पे, विद इन एंड ऑन सी, ठीक। तो इससे हमें पता चल गया कि जो हमारा रिजल्ट आता है फंक्शन, उसकी वैल्यू क्या आ गई, zero by Cauchy Goursat theorem. तो इस तरह से इन स्टेप्स को फॉलो करते हुए हम क्वेश्चंस को करेंगे। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है कि अगर ये पॉइंट अंदर आ जाता तो क्या होता, तो फिर वो हम आगे सीखेंगे, है ना। वो अभी हम इस, इस वाले वीडियो में नहीं सीखेंगे, वो हम आगे सीखेंगे। अभी तो ये वीडियो उसके लिए है, कॉशी थ्योरम के लिए, कि अगर उसके पास ऐसी प्रॉपर्टी है कि वो अंदर और उसके बाउंड्री पे एनालिटिक है तो वैल्यू क्या आ जाएगी, ज़ीरो। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट आपसे कहा जा रहा है इवेलुएट करो this where C is the ellipse, ठीक। तो इसमें भी वही काम करें, पहले क्या कर लें हम, एफ जेड को देख लें, एफ जेड कहाँ कहाँ पे एनालिटिक है, कहाँ पे नहीं है, है ना। तो हमने जैसे यहाँ पे देखा था भाई किस किस पॉइंट्स पे नहीं है, तो वो पॉइंट्स कैसे निकालेंगे, देखिए डिनोमिनेटर को ज़ीरो रखेंगे, तो मैंने डिनोमिनेटर को ज़ीरो रखा, ज़ीरो रख के इसको फैक्टराइज करके आप देखो निकालोगे तो जेड की वैल्यू आपको मिलेगी वन एंड टू, तो ये निकाल लिया, ठीक है। तो एफ जेड एनालिटिक हमने यहाँ पे मतलब क्या था, चेक करना था कि कहाँ एनालिटिक नहीं है, तो हमने लिखा f z is analytic except at z equal to one and two, दो पॉइंट में नहीं है, ठीक है। फिर हमने क्या किया, सी को कर्व को ड्रॉ किया। अब सी क्या है, ये ये इसकी इक्वेशन है आपकी एलिप्स की। तो एलिप्स कैसे ड्रॉ करेंगे हम, इसमें इसमें फोर को हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, x square upon one by four हो जाएगा, ये हो जाएगा y square upon one by nine equal to one. तो एलिप्स की इक्वेशन क्या होती है, x square upon a square plus y square upon b square equal to one. तो ए हो गया इसमें वन बाई टू और बी आ गया वन बाई थ्री, तो ये ऐसे बन जाएगा एलिप्स, ठीक है।
तो सेकंड काम हमने क्या किया, सी को ड्रॉ कर लिया। फिर मैंने क्या कहा था, पॉइंट को चेक कर लो कि ये पॉइंट अंदर तो नहीं जा रहे हैं। तो ये पॉइंट है वन कॉमा टू, तो ये तो ये रेडियस है आपकी, ये डिस्टेंस वन बाय टू है, ये वन बाय थ्री है। तो ऑब्वियसली वन और टू कहाँ होंगे, वन यहाँ कहीं होगा, z equal to one, z equal to two यहाँ कहीं होगा, है ना। तो यस, ये बाहर नहीं जा, बाहर है, अंदर नहीं है। तो हमने लिखा कि these points lie outside, ठीक है। पॉइंट्स को चेक किया और देख लिया ये कहाँ लाई कर रहे हैं, आउटसाइड। फिर हमने कह दिया कि f z is analytic within and on C, तो इसलिए ज़ीरो हो गई value by Cauchy Goursat theorem. Okay, तो सेम स्टेप्स हमने दोनों क्वेश्चंस में फॉलो किए। अब आगे चलते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसमें कहा जा रहा है आपसे इवैल्यूएट दिस। तो ये टेन जेड जिसे मैंने पीछे भी आपको बताया था, तो वही काम करें। पहला स्टेप हम फंक्शन को चेक कर लें कहाँ कहाँ पे एनालिटिक नहीं है। तो कॉस जेड को ज़ीरो रखा, कॉस जेड ज़ीरो होता है किस पे, इन पॉइंट्स पे, है ना। तो function is analytic everywhere except these points. तो पहला स्टेप हमेशा यही होता है कि फंक्शन देखते हैं किस पॉइंट्स पे एनालिटिक नहीं है, ये लिख लिया। सेकंड स्टेप क्या करते हैं, हम सी को ड्रॉ करते हैं, तो ये mod z equal to one unit circle, इसको ड्रॉ कर लिया। तीसरा पॉइंट हम इनको देखते हैं, चेक करते हैं कि जेड अंदर तो नहीं आ रहे। तो आप देख सकते हो जैसे ये पॉइंट क्या लिखा है थ्री पाई बाई टू, तो पाई बाई टू का मतलब क्या हो गया, three point one four something होता है अपॉन टू, तो वन पॉइंट समथिंग मिलेगा, है ना। मतलब ये जो नंबर है ये ग्रेटर देन वन मिलेगा, और ये है रेडियस वन, तो ग्रेटर देन वन वाला नंबर बाहर आएगा। ओके, ऐसी नेगेटिव वाला होता तो इस तरफ आता, थ्री पाई बाई टू तो और बड़ा नंबर हो गया, वो तो और बाहर जाएगा। तो ये सारे के सारे नंबर जो है वो कहाँ लाई कर रहे हैं, आउटसाइड। तो हमने चेक किया और लिख दिया these points lie outside C, ठीक है। फिर इसका मतलब फंक्शन जो है एनालिटिक है within and on C, तो उसका मतलब इंटीग्रेशन की वैल्यू क्या आ गई, ज़ीरो, ठीक है। तो सेम स्टेप्स फॉलो किए हमने इन क्वेश्चन, बस मैं क्या कर रही हूँ हर बार फंक्शन चेंज कर रही हूँ यहाँ पे, है ना, ताकि आपको पता चल सके डिफरेंट टाइप ऑफ फंक्शंस में हम इनके पॉइंट्स कैसे निकालते हैं जिस पे एनालिटिक नहीं होता और कैसे चेक करते हैं। ओके, तो आपकी बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए डिफरेंट एग्जाम्पल्स कंसीडर किए गए हैं, तो I hope आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। अब आगे चलते हैं, देखिए ये थोड़ा सा ये थोड़ा सा ना डिफरेंट है क्वेश्चन, इसमें क्लोज नहीं दिया है मैं कर्व, देखो बताती हूँ क्या है ये। इवैल्यूएट दिस इंटीग्रल, हालांकि ये क्लो ये उन्होंने बना दिया है, ये साइन नहीं आना चाहिए। Evaluate this where C is the arc, क्योंकि आर्क कहा गया है of the cycloid this between zero zero and two pi a comma zero. तो आप सोचेंगे कि ये अगर ये क्लोज नहीं है तो मैंने यहाँ पे क्यों डाला इसे, ये एग्जाम्पल में दिए रखा था क्वेश्चन, इसलिए मुझे लगा कि ये बता देना चाहिए। अब देखो ये क्या कहता है, इसको करने के लिए रिजल्ट यूज़ होगा जो मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि अगर फंक्शन एनालिटिक है तो इस इंटीग्रल की जो वैल्यू होती है ना वो पाथ पे डिपेंड नहीं करती। आप कोई भी पाथ ले लो वो सेम ही आएगी अगर फंक्शन एनालिटिक है। तो पहले तो ये देख लें फंक्शन एनालिटिक है क्योंकि पॉलिनोमियल फंक्शन है तो एनालिटिक तो है।
तो हम कह रहे हैं कि पाथ पे डिपेंड नहीं करेगी, कोई भी पाथ ले लो। तो इन्होंने कौन सा पाथ दिया हमें क्वेश्चन में, इसने कहा सी जो आर्क है साइक्लॉइड की। तो अब हमें क्या करना है, साइक्लॉइड ड्रॉ करना पड़ेगा, है ना। तो वो तो ड्रॉ करना थोड़ा मुश्किल काम होगा, टाइम लगेगा। तो हमें पता है कि फंक्शन एनालिटिक है तो कोई भी आप पाथ ले लो, सेम आंसर मिलना है, है ना। तो हमने देखा कि पॉइंट क्या है आखिर, ज़ीरो ज़ीरो का मतलब क्या है, ज़ीरो प्लस आई ज़ीरो मतलब जेड ज़ीरो आ गया। फिर दूसरा दिया है two pi a comma zero का मतलब two pi a plus I zero, है ना। तो इस तरह का दिया था तो हम ऐसे लिखते थे, अगर ये पेयर में दिया तो हम ऐसे लिख सकते हैं। तो ये क्या बन गया टू पाई ए, तो जेड क्या आ गया टू पाई ए, तो ज़ीरो यहाँ होगा, टू पाई ए यहाँ होगा, है ना। तो ये देखिए ये कह लें, ऐसे भी समझ सकते हैं आप कि ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट ये रहा और two pi a comma zero point ये रहा, ठीक है। तो मैंने यहाँ से जेड की देख लिया कि यहाँ से जेड ज़ीरो मिला, यहाँ से जेड टू पाई ए मिला। तो अब कहना क्या चाह रहे हैं हम कि इसने कहा था इस पॉइंट से इस पॉइंट तक तक हमें करना है अलॉन्ग दिस आर्क, जो भी आर्क जैसे भी ड्रॉ होगी, मान लो कुछ टेढ़ी मेढ़ी ड्रॉ होगी। तो हम जानते हैं कि फंक्शन एनालिटिक होने पे पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा, तो हम किसी टेढ़े मेढ़े रास्ते से जाएँ जो भी ड्रॉ होगा कर्व, तो बेटर है हम सीधे चले जाएँ, है ना, क्योंकि हम जानते हैं रास्ते पर तो डिपेंड करेगा नहीं, पाथ पे डिपेंड करेगा नहीं। तो हमने क्या कि सीधा पाथ कंसीडर कर लिया। हमने क्या लिखा यहाँ पे, सीधे लिखा z इक्वल टू ज़ीरो से लेके z equal to pi a तक हमने इसे इंटीग्रेट किया इस फंक्शन को और वैल्यू निकाल ली, ठीक है। तो इसका आंसर सीधे इंटीग्रेट आप करके देखोगे तो ये आ जाएगा। ओके, तो हमें यहाँ पे नया सीखने को बस ये मिला कि ये अगर एनालिटिक है तो इंडिपेंडेंट ऑफ पाथ होता है, तो कोई भी पाथ ले सकते हैं। तो अपने अपने आसानी के लिए सिंपल पाथ ले लिया, ज़ीरो से लेके टू पाई ए तक हमने इंटीग्रेट कर लिया, ठीक है। आगे चलते हैं, इसमें कहा जा रहा है इवैल्यूएट करिए इसको, सी दिया है mod z equal to one. तो अब देखिए इस क्वेश्चन की की एक नई बात क्या है कि इसमें फंक्शन एक्स वाई के टर्म में दे रखा है, और अभी तक मैंने आपको जो एग्जांपल्स दिए थे एनालिटिक फंक्शन के वो किसमें दिए थे, जेड के टर्म्स में, है ना। तो इसको चेक करने का एक आसान तरीका, एक तरीका तो ये है कि जो हमने एनालिटिक वाली वीडियो में सीखा था, एनालिटिक चेक करने के लिए कॉशी रीमान इक्वेशन से करें चेक, है ना। दूसरा तरीका क्या है कि हम इसको ये ऑब्जर्व कर लें कि ये एक्चुअल में क्या होता है, जेड स्क्वायर। कैसे होता है, क्योंकि हम जानते हैं जेड क्या होता है, एक्स प्लस आई वाई। तो इसका जब दोनों साइड स्क्वायर करोगे तो क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर, आई वाई का स्क्वायर मतलब माइनस वाई स्क्वायर और टू आई एक्स वाई। तो ये एक्चुअल में क्या है, दिस इज़ जेड स्क्वायर, और जेड स्क्वायर हम जानते हैं पॉलिनोमियल फंक्शन है, ये तो एनालिटिक होता ही होता है। तो f z is analytic everywhere. अब जब हर जगह जो एनालिटिक है, तो जैसे पिछले क्वेश्चंस में हम कह रहे थे ना कि पहले देख लो एफ जेड एनालिटिक है कि नहीं हो, है तो किस पॉइंट पे नहीं है, मतलब नहीं है तो किस पॉइंट पे नहीं है, तो ये तो हर जगह एनालिटिक है। फिर उसके बाद मैं आपसे कहती कि सी ड्रॉ करो, तो जब हर जगह एनालिटिक है तो सी ड्रॉ करने की जरूरत ही नहीं है, जब हर जगह है तो सी और उसके अंदर भी होगा, है ना। तो पॉइंट भी नहीं आया कि हम कहें कि पॉइंट आउटसाइड लाई कर रहे हैं, तो कोई पॉइंट आया ही नहीं, तो उस किसी स्टेप की ज़रूरत नहीं है। सीधे अगर हमने देख लिया कि फंक्शन एनालिटिक है तो ये सी और उसके अंदर भी होगा, चाहे तो लिख सकते हैं, मैंने यहाँ लिखा नहीं है, तो इसलिए इंटीग्रेशन की वैल्यू क्या आ जाएगी, ज़ीरो। ओके, तो जब फंक्शन एनालिटिक हर जगह हो जाता है तो और सीधे हम कह पाते हैं कि इसकी वैल्यू ज़ीरो ही आएगी, क्योंकि सी और उसके अंदर भी वो एनालिटिक होगा।
चलिए अब थोड़ा मैं डिफरेंट टाइप के और क्वेश्चंस करा रही हूँ यहाँ पे। इसमें कहा जा रहा है verify Cauchy's theorem for f z equal to z cube. हमें कॉशीज थ्योरम को वेरीफाई करना है। तो कॉशीज थ्योरम मतलब Cauchy's Integral Theorem. तो Cauchy's Integral Theorem से जो रिजल्ट आएगा वो वही आना चाहिए जो हम मैनुअली हम जब इंटीग्रेट करते हैं, लाइन इंटीग्रल निकालते हैं। तो हमने इसे कैसे किया, पहले हमने बता दिया कॉशीज थ्योरम से क्या रिजल्ट आएगा। तो कॉशी थ्योरम क्या कहती है कि फंक्शन एनालिटिक हो और डेरिवेटिव कंटिन्यूस हो। Cauchy-Goursat Theorem में कंटिन्यूटी नहीं चाहिए, लेकिन कॉशी थ्योरम में तो चाहिए ना, Cauchy's Integral Theorem में। तो हमने लिखा एफ जेड जो है एनालिटिक है एवरीवेयर, इसका डेरिवेटिव क्या आएगा थ्री जेड स्क्वायर, तो ये कंटिन्यूस है, पॉलिनोमियल फंक्शन तो कंटिन्यूस होते ही हैं, है ना, तो इसीलिए इसकी वैल्यू क्या आ गई ज़ीरो। अगला ठीक है, अब हमें ये दिखाना है कि जब हम इस रेक्टेंगल के अराउंड इंटीग्रेट करेंगे, लाइन इंटीग्रल निकालेंगे, तब भी वैल्यू ज़ीरो आएगी। ठीक है, तो हालांकि लाइन इंटीग्रल के क्वेश्चन इस टाइप के हमने लाइन इंटीग्रल वाली वीडियो में किए थे, तो आपने नहीं किए हैं अभी तक तो आप देख लीजिएगा चैनल पे जाके। मैं इसमें आपको फिर से बता देती हूँ यहाँ पे कि हम अलोंग अ रेक्टेंगल कैसे लाइन इंटीग्रल निकालेंगे। ठीक है, तो पहले ही देख लें रेक्टेंगल दिया क्या है। रेक्टेंगल दिया है जिसमें पॉइंट है ये वाले, तो माइनस वन मतलब ये वाला point minus one comma zero लिख सकते हैं जिसको, वन मतलब यहाँ पे होगा one comma zero, one plus i मतलब वन कॉमा वन, तो वो ये पॉइंट हो गया, माइनस वन प्लस आई मतलब माइनस वन कॉमा वन, ये हो गया। हमने इसको ड्रॉ कर लिया और मैंने एक डायरेक्शन चूज़ कर ली, मैंने चूज़ कर ली एंटी क्लॉकवाइज। आप चाहें तो क्लॉकवाइज भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो भी ले एक ही लेना, मतलब ऐसे ही लूप जाना चाहिए, ऐसा ना हो कि कुछ पॉइंट्स में इस तरफ डायरेक्शन हो, कुछ में ऐसा हो, ऐसा नहीं है। जिस पॉइंट से हम चलना शुरू करें हमें वहीं पर लौट के आना है, है ना, तो इसीलिए एक ही डायरेक्शन लेंगे। तो मैंने अभी एंटी क्लॉकवाइज ले ली है। अब हमें क्या करना है, हमें हर पाथ यानी कि ए बी और बी सी फिर सी डी फिर डी ए, हर पाथ के अलोंग इंटीग्रेशन फाइंड करना है। तो बहुत आसान तरीका है, आप एक बार समझ लेंगे तो आप हर क्वेश्चन इसका कर पाएंगे वेरिफिकेशन वाला। तो समझ लेते हैं क्या है। इसमें आपसे कहा जा रहा है कि पहले हम बात करें अलोंग ए बी की, तो अलोंग ए बी की जिस भी कर्व के अलोंग करते हैं उसकी इक्वेशन पता होना ज़रूरी है, तभी काम का होगा। तो इसकी इक्वेशन क्या है ये कैसे देखें, तो इक्वेशन निकालने का तो एक तरीका वो होता है जो मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में कि हम ये वाला यूज़ कर लेते हैं formula, y minus y one y two minus y one upon x two minus x one और एक्स माइनस एक्स वन। ये फॉर्मूला मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था आपको लाइन इंटीग्रल वाले में। तो एक तरीका तो ये है कि दो पॉइंट को ज्वाइन करने वाला लाइन की क्वेश्चन से निकालें, लेकिन हमें काम वो करना चाहिए जो हमारा आसान हो और टाइम कम लगे। तो ऐसा लीनियर पाथ अगर है सीधा, मतलब पैरेलल टू एक्स एक्सिस या पैरेलल टू वाई एक्सिस, तो उसकी इक्वेशन हम बिना फॉर्मूला लगाए लग, निकाल सकते हैं, हमें फॉर्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है। कैसे निकालेंगे वो समझिए।
यहाँ पॉइंट है माइनस वन कॉमा ज़ीरो, यहाँ पॉइंट है वन कॉमा ज़ीरो, तो उसे फिक्स क्या है, एक्स तो फिक्स नहीं है, चेंज हो रहा है, लेकिन फिक्स क्या है, वाई कोऑर्डिनेट, ठीक है। तो जो फिक्स है उसकी वैल्यू लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे वाई, फिक्स क्या है वाई, तो वाई लिखेंगे, और कितना फिक्स है, कितनी वैल्यू है इसकी ज़ीरो, तो वाई इक्वल टू ज़ीरो इसकी इक्वेशन आ गई। अब फॉर्मूले से करेंगे तब भी आपको यही मिलेगी, तो बेटर है अगर हम डायरेक्ट लिख सकते हैं तो डायरेक्ट लिखें। फिर से समझ लीजिए कौन सा कोऑर्डिनेट फिक्स है, y, तो हमने y लिखा, कितना फिक्स है ज़ीरो, तो y इक्वल टू ज़ीरो लिखा, ओके। अब dy इक्वल टू क्या आ जाएगा ज़ीरो। अब बात आती है x कितना होगा, x तो वेरी करेगा, तो x की लिमिट आ गई माइनस वन से वन, तो हम लिख लिया माइनस वन से वन, ठीक। अब हमें, क्योंकि हमें निकालना क्या है, हमें ये इंटीग्रेशन निकालना है ना, integration f z d z along C है ना, यहाँ सी है, तो एफ जेड कितना होगा, एफ जेड तो दिया था जेड क्यूब, तो जेड क्या होता है एक्स प्लस आई वाई, यानी कि एक्स प्लस आई वाई का क्यूब हो गया। तो अब अपने इसके अलोंग एफ जेड क्या है, तो हम क्या करें, इसमें वाई ज़ीरो तो ज़ीरो पुट कर दे, तो ये क्या आ गया एक्स क्यूब, ठीक है। डी जेड होता है d x plus I d y, तो यहाँ डी वाई तो ज़ीरो है, तो ये क्या बन गया डी एक्स। तो इसकी वैल्यू हमें इंटीग्रेट करना है, जिसको मैंने I one कहा है अलोंग ए बी, तो क्या हो गया, लिमिट आ गई हमारी माइनस वन से वन, ये रख दी। फिर ये जेड क्यूब क्या बन चुका है हमारे पास, जेड क्यूब आ गया, ये एक्स क्यूब ये रख दिया, डी जेड क्या बन गया है डी एक्स, तो ये रख दिया, तो एक्स में कन्वर्ट हो गया, इंटीग्रेट किया तो आंसर आ गया ज़ीरो, ठीक है। अब अलोंग बी सी की बात करें तो बी सी की इक्वेशन चाहिए, तो आप ये देखो इसमें वाई कोऑर्डिनेट तो देखो चेंज हो रहा है, क्या चेंज नहीं हो रहा एक्स, तो इसलिए हमने एक्स लिखा, और कितना है ये फिक्स है ना एक्स, कितना है वन, तो एक्स इक्वल टू वन लिखा, फिर डी एक्स आ गया, वाई देख लीजिए कितना है ज़ीरो से वन, ठीक है। फंक्शन देख लें कितना हो गया, ये फंक्शन था हमारा x plus i y cube, x one है तो यहाँ मैंने वन पुट कर दिया, तो ये आ गया वन प्लस आई वाई का होल क्यूब। डी जेड क्या होता है d x plus I d y, अब डी एक्स यहाँ ज़ीरो है तो ये टर्म तो ज़ीरो हो गई, तो क्या आ गया I D Y, ठीक है। फिर सब कुछ हमने पुट कर दिया और इंटीग्रेशन की वैल्यू निकाल ली, आप करके देख लीजिएगा। फिर आगे दिया है सी डी, सी से डी तक जाना है, इसकी इक्वेशन क्या होगी देखो, इसमें वाई कोऑर्डिनेट फिक्स है और कितना फिक्स है वन, तो वाई आ गया one, d y zero, x कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से यहाँ जा रहे हैं तो एक्स वन है, यहाँ माइनस वन है, तो x is one to minus one, ठीक है। फिर हमने फंक्शन में वाई पुट किया, वाई की जगह वन पुट कर दिया, डी वाई की जगह ज़ीरो पुट कर दिया, तो ये जेड फंक्शन की वैल्यू आ गई, डी जेड आ गया। पुट करके इंटीग्रेट करेंगे तो आप देखेंगे, देखो जब इंटीग्रेट करके लिमिट लगाओगे तो कुछ ऐसी टर्म आ रही थी यहाँ पे, माइनस वन प्लस आई की पावर फोर और ये वन प्लस आई की पावर फोर, तो ये जब मैंने इसे इवेलुएट किया तो आया माइनस फोर, ठीक है। आप करके देख लीजिएगा आपका माइनस फोर आएगा। कैसे किया था मैंने, तो उसको ऐसे किया, माइनस वन प्लस आई का स्क्वायर निकाल लिया और फिर दोबारा इसका स्क्वायर निकाल लिया, जो आएगा उसको दोबारा उसमें मल्टीप्लाई कर दिया, क्योंकि इसको ऐसे लिख सकते हैं ना। तो एक ये टर्म निकाल लोगे तो वही टर्म यहाँ मिलेगी, दोनों का स्क्वायर करेंगे तो माइनस फोर आ जाएगा, ओके।
तो इस तरह से ही इस वाले टर्म को इवेलुएट किया तो आपको ये पुट करके फाइनली ज़ीरो इसकी वैल्यू आ गई। फिर ऐसे ही हमने अलॉन्ग डी ए लिया तो डी ए की इक्वेशन क्या मिली हमें, यहाँ पे एक्स फिक्स है और वो कितना है माइनस वन, तो माइनस वन लिखा, डी एक्स ज़ीरो निकाला, फिर फंक्शन निकाल के और हमने इसमें वाई की लिमिट देखी कितनी थी, वन से ज़ीरो, तो सब कुछ हमने बाकी की तरह ही किया और इसका आंसर आ गया फाइव बाई फोर। मैंने डायरेक्ट लिख दिया, आप करके देख लीजिएगा। फिर इन सबको हमने इंटी सॉरी ऐड कर दिया, तो सबको जब ऐड किया I one से लेके आई फोर तक तो वैल्यू क्या आ गई ज़ीरो। तो इसका मतलब हमें ये पता चला कि जब हमने closed curve A B C D के अलाउंग हमने इंटीग्रेट किया तो वैल्यू क्या आ रही है ज़ीरो। कॉशी थ्योरम से भी ज़ीरो आ रही थी यहाँ पे, Cauchy integral theorem से, तो इसका मतलब ये हो गया कि Cauchy's theorem is verified. तो अब ये वेरीफाई हो गई कि सही है, सही तो वो है ही अपनी जगह, बट हमने एक्चुअल में प्रूफ करके दिखा दिया। अब देखो इस तरह का मैंने एक और क्वेश्चन लिया है, पिछले क्वेश्चन में स्क्वायर था, बस इस क्वेश्चन में अंतर ये है कि यहाँ पे ट्रायंगल लिया गया है, सेम तरह के ही स्टेप्स हैं। तो क्वेश्चन आप एक बार देख लीजिए और मैं इसको शॉर्ट में बता देती हूँ और इसमें एक नई चीज़ है समझने की वो और बता देती हूँ जिससे आपको आसानी होगी। तो क्या कह रहे हैं हम, पहले बार इसे वेरीफाई करो, ट्रायंगल के पॉइंट्स दे रखे हैं ये, ठीक है। तो पहले स्टेप तुमने वैसे ही लिखे कि फंक्शन एनालिटिक है, डेरिवेटिव कंटिन्यूस है, तो ये आ गया। आप कहेंगे मैम आपने कंटिन्यूस क्यों लिया है, तो मैं आपको फिर से बता दूं, कंटिन्यूस मैंने इसलिए यूज़ किया क्योंकि कॉशी थ्योरम की बात हो रही है, Cauchy-Goursat की बात नहीं हो रही है, है ना, तो कंटिन्यूटी बताएंगे हम। अब बात आती है इसको हर मतलब हर लाइन सेगमेंट के अलोंग इंटीग्रेट करने की। तो पहले हमने देखा ये पॉइंट्स हमें दिए हैं, हमने ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया, फिर हमने डायरेक्शन चूज़ कर ली, मैंने एंटी क्लॉकवाइज ले ली है। तो आपने अलोंग ए बी करेंगे तो ये वैसे ही हो जाएगा जैसे पिछले क्वेश्चन में था, बी सी करेंगे तो ये भी ऐसे ही हो जाएगा, है ना। मैंने कैलकुलेशन यहाँ करी है, आप समझ लीजिएगा एक बार इसे अच्छे से। अब मैं आपको मेन बता दूँ, बात ए सी की आती है। अच्छा एक और चीज़, ए बी के अलोंग आप जब इक्वेशन कंसीडर करोगे तो देखो फिक्स क्या है, वाई और वन के बराबर है, तो वाई इक्वल टू वन आ गई इक्वेशन। इसमें फिक्स क्या था, एक्स फिक्स है और माइनस वन, तो एक्स टू माइनस वन आ गया पिछले क्वेश्चन की तरह। अब ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब ये इस तरह से लाइन दे रखी है तो अब यहाँ पे तो कुछ भी फिक्स नहीं है, ये माइनस वन माइनस वन है, वन वन फिक्स तो कुछ भी नहीं है। तो एक तरीका तो ये है कि जो मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में एक फॉर्मूला लिखा था वो वाला लगा लें, दो पॉइंट्स को ज्वाइन करने पर लाइन की इक्वेशन क्या होती है। अदरवाइज़ मैं यहाँ पे क्यों बताना चाह रही हूँ, एक डायरेक्ट तरीका है जिससे इस टाइप के पॉइंट्स अगर हमारे पास हैं ऐसे, तो हम इस सेगमेंट की इक्वेशन, इस लाइन की इक्वेशन डायरेक्टली बता सकते हैं। जो इन पॉइंट्स से होके जाएगी उस लाइन की इक्वेशन डायरेक्टली बता सकते हैं। कैसे, आप ये देखो, यहाँ y माइनस वन है, सॉरी x माइनस वन है तो y भी माइनस वन है, यहाँ x वन है तो y भी वन है, तो मतलब दोनों सेम है, है ना, दोनों पॉइंट्स पे नेचर ये सेम है, तो y की वैल्यू x के बराबर है दोनों जगह पे, तो सीधे हम इक्वेशन लिख सकते हैं y इक्वल टू एक्स।
तो आपको फॉर्मूला नहीं लगाना पड़ेगा और आपका टाइम सेव हो जाएगा, ठीक है। तो y इक्वल टू एक्स लिखा, डी वाई आ गया, और एक्स कोऑर्डिनेट कहाँ से कहाँ तक है, इस पॉइंट पे एक्स कोऑर्डिनेट है माइनस वन और यहाँ पे है वन, तो एक्स की वैल्यू आ गई माइनस वन से वन, ठीक। तो फिर फंक्शन की वैल्यू निकाल ली, इंटीग्रेट किया, डी जेड निकाला और इसे इंटीग्रेट किया। इंटीग्रेशन आप समझ लीजिएगा। हाँ, एक चीज़ इसमें एक्स्ट्रा थी, वो ये कि जब हमने ये वाला पार्ट निकाला था ना, तो जब इसको इंटीग्रेट किया तो नीचे आई आया था, तो मैंने यहाँ पे ऊपर नीचे आई का मल्टीप्लाई करा तो मेरे पास ये आ गया। फिर नेक्स्ट पार्ट आई टू था, इसमें नीचे आई नहीं आया था तो ऐसे आ गया था। जब इसको किया गया तो यहाँ पे नीचे आ रहा था हमारा आई माइनस वन, ठीक है। तो आई माइनस वन का कॉन्जुगेट क्या हो जाएगा, माइनस आई माइनस वन, क्योंकि आई का साइन चेंज होता है ना, तो माइनस आई माइनस वन होगा। तो मैंने उसमें ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया और इस टर्म का इस टर्म में जब मल्टीप्लाई किया तो ये आया था माइनस टू आई और आई माइनस वन, और इसका जब इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा आपका टू, ठीक है। तो आप करके देख लीजिएगा, ये आएगा और ये टर्म एज इट इज़ लिख दी है, ये कैंसिल हो गया, तो बचा क्या माइनस आई और ये ब्रैकेट वाली टर्म। फिर जब आप इन सबको ऐड कर देंगे तो फाइनली आपको मिलेगी वैल्यू ज़ीरो। तो अकॉर्डिंग टू कॉशी थ्योरम ज़ीरो ही आनी चाहिए, ज़ीरो आई थी हमारी ऊपर हमने लिखा था, है ना। तो कॉशी थ्योरम ने भी हमें ज़ीरो दे दी थी और यहाँ पे भी ज़ीरो आ गई, इसका मतलब कॉशी थ्योरम जो है वो आ, क्या हो गई, वेरीफाई हो गई, ठीक है। Cauchy's theorem is verified. तो आई होप आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा, करके ज़रूर देख लीजिएगा आप इसे एक बार। अब ये कुछ क्वेश्चंस हैं आपके लिए, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इन क्वेश्चंस को ट्राई करिएगा। इसमें आंसर्स गिवन है और वेरीफाई वाला एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड, इनको करिएगा तो आपको और भी ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा और आप एग्ज़ाम में बहुत ईजीली बहुत कम समय में कर पाएंगे। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, जिससे आगे अगर कोई वीडियो सुनता है तो उसको भी एक पता चले कि हाँ कि इस तरह से लोग इससे इम्प्रेस्ड हुए हैं। तो अच्छा लगे तो मुझे इसे लाइक करें, कमेंट करके बताएं, शेयर करें, जिससे दूसरों की हेल्प हो सके। आप दूसरों की हेल्प करेंगे, आपकी हेल्प ईश्वर करेंगे, ठीक है। तो टेक केयर, Radhe Radhe.